Medicine और health से संबंधित जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें MirzaAsfak के चैनल को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। नमस्कार, आदाब, मैं आपका दोस्त pharmacist asfak स्वागत करता हूं अपने चैनल पर। अगर आप भी बिना डॉक्टर के सलाह से मेडिकल स्टोर से दवाइयाँ खरीद कर खाते हैं तो सावधान, ये आपको फ़ायदे की जगह भयंकर साइड इफ़ेक्ट दे सकते हैं। छोटी मोटी बीमारी होने पर अक्सर कई लोग मेडिकल स्टोर पर जाकर बिना डॉक्टर से सलाह लिए दवा खरीद कर लाते हैं। ऐसे में कई बार ऐसा करना सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह हो जाता है। कई बार तो नई बीमारियां मरीज को घेर लेती है। अब जान लेते हैं किन किन दवाइयों को डॉक्टर के बिना सलाह लेने से पहले सावधानी बरतना चाहिए। अगर दवा के स्ट्रिप पर लाल रेखा हो, Rx लिखा हो, NRx लिखा हो या XRx लिखा हो तो इसे लेने से पहले सौ बार सोचें, क्योंकि यह फ़ायदे की जगह नुकसानदेह हो सकता है। दवा के स्ट्रिप पर लाल निशान का मतलब यह है कि इस तरह की दवाएं डॉक्टर के prescription लेटर यानी कि पर्चे के बिना नहीं दी जा सकती है। कोई भी मेडिकल स्टोर वाला न तो इन दवाइयों को बिना डॉक्टर के पर्चे के बेच सकता है और ना ही इसके इस्तेमाल की सलाह दे सकता है। कुछ दवाइयों पर Rx लिखा होता है। Rx का मतलब इसे डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही यूज करें तथा कुछ दवाइयों पर NRx लिखा होता है। इसका मतलब ये है कि यह नारकोटिक कैटेगरी यानी कि नशीली दवाई है, जिन्हें सिर्फ वही बेच सकता है जिसके पास नारकोटिक और साइकोट्रॉपिक ड्रग्स बेचने की लाइसेंस हो। नेक्स्ट जानते हैं कि कुछ medicine पर XRx क्यों लिखा रहता है। XRx जिस दवा पर लिखा रहता है उसे एनेस्थेसियोलॉजिस्ट यानी कि बेहोशी करने वाले स्पेशलिस्ट डॉक्टर ही खरीद सकते हैं और इस दवा को डॉक्टर सीधे मरीज को दे सकता है। मरीज इसे किसी मेडिकल स्टोर से नहीं खरीद सकते हैं, भले ही उसके पास डॉक्टर द्वारा लिखी पर्ची हो। तो कैसी लगी आज की जानकारी? अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि हर कोई ऐसी जानकारी ले सके। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। धन्यवाद।